कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कहीं ज़मीं तो कहीं आसमान नहीं मिलता। Hello everyone, welcome back to shape up your life. तो चलिए आज कुछ सवाल जवाब कर लेते हैं। बहुत कुछ ऐसा होता है जो आप सब मेरे बारे में जानना चाहते हैं और उनको कमेंट सेक्शन में आंसर करने से वो फील भी नहीं आता। अपने बारे में कुछ बताने के लिए क्वेश्चन आंसर सेशन से बेटर मुझे कुछ लगता नहीं है। और इससे पहले भी मैं तीन ऐसे सेशंस कर चुकी हूँ। अगर आपको आपके सवाल का जवाब इस वीडियो में नहीं मिलता है तो आप पिछली वीडियोस भी चेक कर सकते हैं और उन सब वीडियोस के लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम शुरू करते हैं आज का first question, which is what is my expectations from life. तो ज़िंदगी से मेरी एक्सपेक्टेशंस क्या हैं? एक्चुअली कुछ भी नहीं, <laughs> क्योंकि हम दुखी तभी होते हैं जब हम एक्सपेक्टेशंस रखते हैं और वो पूरी नहीं हो पाती, क्योंकि जो भी हमें चाहिए उसके लिए उस डायरेक्शन में काम तो हमें करना ही होगा और जैसा भी हम करेंगे, जितना भी हम करेंगे, उतना हमें मिल जाएगा। नहीं भी मिलता है तो जो भी हमारे पास है उसकी वैल्यू कीजिए, क्योंकि काफ़ी कुछ हमें ज़िंदगी में हमारे करने से मिलता है तो बहुत कुछ लाइफ में ऑटोमेटिक भी होता है। सो ना लाइफ से और ना ही किसी पर्सन से मेरी कोई एक्सपेक्टेशंस है। मैं जो भी करती हूँ सेल्फ हैप्पीनेस के लिए करती हूँ and that's it. And second question is कि मैं उस सिचुएशन को कैसे बैलेंस करती हूँ जब मैं इमोशनली एग्जॉस्ट होती हूँ या फिर डिप्रेस होती हूँ। तो पहली चीज़ तो है कि डिप्रेस होना किसी भी चीज़ का सोल्यूशन नहीं है। तो जब ये चीज़ आपको समझ में आ जाती है तो फिर लाइफ में चाहे कुछ भी हो जाए आप डिप्रेस तो कभी नहीं होते। सबकी सोच मेरे जैसी हो, सबको वही सही लगे जो मुझे सही लगता है, ये कहाँ पॉसिबल है। और ऐसी सोच रखने वाले लोग ही ज़्यादातर डिप्रेस होते हैं। सेकेंड चीज़, जो लोग आपको बार बार हर्ट करते हैं, आपको बार बार इंसल्ट करते हैं, उनसे थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखें। जब सामने वाले की सोच का लेवल समझ में आ जाता है तो फिर बार बार उनसे उलझ के खुद को डिप्रेस करने का क्या मतलब। सो चीज़ों को हैंडल करने के लिए डिप्रेस तो मैं कभी नहीं होती, क्योंकि डिप्रेस होने से कभी भी चीज़ें हैंडल नहीं कर पाते आप। लेकिन हाँ, मुझे कभी कोई एडवाइस चाहिए या अपनी कोई फीलिंग मैं शेयर करना चाहूँ किसी से, या फिर किसी चीज़ को लेके थोड़ा कंफ्यूज हूँ, डिसाइड नहीं कर पा रही, तो मैंने पहले भी बताया है अपने फादर से बात करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि उनसे बेटर गाइड मुझे कोई नहीं कर सकता। एंड थर्ड क्वेश्चन है कि हाउस कीपिंग, ऑर्गेनाइजेशन और सेल्फ मेंटेनेंस, इन सब चीज़ों को मैं कैसे मैनेज करती हूँ। तो इन सब चीज़ों को मैनेज करने के लिए आपको दो ही चीज़ों की ज़रूरत है, टाइम एंड एनर्जी। जी हाँ, 24 आवर्स ही होते हैं हम सबके पास, जिसमें से सिक्स टू सेवन आवर्स की स्लीप हम सबके लिए काफ़ी होती है। बचे हुए 17 टू 18 आवर्स अगर आप स्मार्टली डिवाइड करें अपने काम के अकॉर्डिंगली तो आप हर काम को प्रॉपर मैनेज कर सकते हैं। और रह गई बात एनर्जी लेवल की, तो अगर आप अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं, डाइट और एक्सरसाइज प्रॉपर फॉलो करते हैं, तो आप हमेशा एक्टिव ही फील करेंगे। मुझे काम करना पड़ रहा है, मुझे काम क्यों करना पड़ रहा है, ये सब सोचने की बजाय मैं अपने काम को इंटरेस्टिंग कैसे बनाऊं वो सोचना मुझे ज़्यादा बेटर लगता है। और वैसे भी क्लीन एंड ऑर्गेनाइज घर से पॉजिटिविटी आती है और आप ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर पाते हैं। घर को डीक्लटर कैसे रखना है उसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो भी शेयर किया था, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अब आते हैं उस क्वेश्चन पे जिसे काफ़ी सारे लोगों ने मुझे डिफरेंट डिफरेंट वे में पूछा था, that what is my dream, जो अभी तक मुझे लगता है कि पूरा नहीं हुआ है और इन फ्यूचर होप है कि वो पूरा हो सकता है। इन सवालों को पढ़ने के बाद मैं सोचने लगी कि क्या सच में ऐसा मेरा कोई ड्रीम है। सीरियसली बताऊं तो अभी तक मैंने इसके बारे में बिल्कुल नहीं सोचा था, लेकिन जब मैंने सोचा और सबसे पहली चीज़ जो मेरे दिमाग में आई, आज मैं आपसे वही शेयर करूंगी। बहुत छोटी सी चीज़ है, आप में से बहुत लोगों को लगेगा कि ये भी किसी का कोई ड्रीम हो सकता है, लेकिन कहते हैं कि जो चीज़ आपको मिलती नहीं है वही आपके माइंड में रहती है, उसे पाने की इच्छा रहती है। तो काफ़ी टाइम पहले ये मेरी विश थी, लेकिन अब मुझे लगता है शायद ये मेरा ड्रीम ही बन चुका है। आप में से काफ़ी लोगों को सुन के थोड़ी हंसी भी आएगी क्योंकि एज सच इतना बड़ा कुछ है नहीं। काफ़ी लोग सोचेंगे कि, अ, maybe I am a YouTuber, तो, तो मैं चाहूँगी कि इन फ्यूचर मैं एक बड़ी यूट्यूबर बन जाऊँ, अ, बट ऐसा नहीं है। या फिर अगर आप ये सोचते हैं कि मैं चाहूँगी कि मेरे बच्चे ये बन जाएँ तो वो मेरा ड्रीम है, बिल्कुल भी नहीं, वैसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि मेरे बच्चे मेरा ड्रीम क्यों पूरा करेंगे, वो अपना ड्रीम पूरा करेंगे। तो मेरा ड्रीम है मेरे हस्बैंड के साथ वन वीक के लिए किसी एक ट्रिप पे जाना। जी हाँ, आपको ये बहुत छोटी सी चीज़ लग सकती है, लेकिन यस, मेरे लिए ये एक ड्रीम ही है क्योंकि हमारी शादी को ट्वेंटी इयर्स हो चुके हैं, तो अभी तक हम ऐसे किसी एक ट्रिप पे भी नहीं गए हैं। रीज़न आप कुछ भी समझ सकते हैं, सर्कमस्टांसेस वैसे थे या कभी कुछ मजबूरियां थी। कुलदीप जी ज़्यादा सोशलाइज भी नहीं है, ट्रेवल करना भी पसंद नहीं करते। रीज़न आप कुछ भी मान लीजिए, बट ये अभी तक नहीं हुआ है, दैट्स इट। ऐसा भी नहीं है कि कहीं लंदन पेरिस जाने का मन है, कहीं भी आसपास किसी हिली एरिया में जहाँ पीसफुल सा इन्वायरमेंट हो वहीं जाने का ड्रीम है। इन फ्यूचर हो भी सकता है, हो जाएगा तो आपको पता चल ही जाएगा, अगर नहीं होगा तो भी कोई बात नहीं। कहते हैं कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कहीं ज़मीं तो कहीं आसमान नहीं मिलता। जो मेरे पास है मैं उसमें बहुत खुश हूँ और उसकी वैल्यू करती हूँ। और वैसे भी ये ड्रीम मेरा है, उनका नहीं, तो उनसे मुझे इस बात पे कोई नाराज़गी नहीं। Next question is how I love myself. तो मैं खुद को प्यार कैसे करती हूँ? तो खुद को प्यार करने के लिए सारा दिन मैं खुद को I love you, I love you तो नहीं बोलती रहती, लेकिन yes, I love myself by taking care of myself. अपने खाने पीने से लेके अपनी एक्सरसाइज, तीन से चार घंटे का मी टाइम भी मुझे चाहिए। खुद को क्रिटिसाइज मैं कभी नहीं करती हूँ। I am happy with who I am and yes, कोई मुझे बार बार हर्ट ना करे, इस चीज़ का भी मैं खास ख्याल रखती हूँ, उनसे डिस्टेंस मेंटेन करके। तो yes, I love myself. और एक सवाल ये भी है कि reason of my lovely bonding with Jasmine, and I am happy कि सिर्फ जैस्मिन से ही नहीं, उदय से भी मेरा बॉन्ड काफ़ी स्ट्रांग है, क्योंकि दोनों ही बच्चों को मैंने सेम इन्वायरमेंट दिया है। मुझे लगता है कि हमारे और बच्चों के बीच में बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और वो होता है freedom, but freedom with guidance. हम उनके पेरेंट्स हैं तो इस पार का यूज़ उनको बाउंड करने के लिए तो कभी ना करें, क्योंकि ये घर है, हॉस्टल नहीं। पे हर वक्त हम उन्हें दिस एंड दैट समझाते रहें। दोनों ही बच्चों को मैंने इतनी फ्रीडम दी है कि वो कभी भी किसी भी टॉपिक पे मुझसे बात कर सकते हैं। और उनकी वियर्ड से वियर्ड बातों पे भी मैंने कभी ओवर रिएक्ट नहीं किया। और जब हम कामली सब कुछ सुनते हैं तभी वो हमसे शेयर करेंगे, और अगर वो हमसे शेयर करेंगे तो उनकी लाइफ के अपडेट्स हमें हमेशा मिलते रहेंगे। एंड येस, अपडेट्स मिलते रहेंगे तो हम उन्हें प्रॉपर गाइड भी कर पाएंगे। बच्चों का एक फ्रेंड सर्कल होता है और वो पार्टीज़ भी करते हैं और वो सब करने की परमिशन उन्हें देनी ही है, लेकिन विद गाइडेंस। आप देखेंगे कि जब हम अपने बच्चों पे ट्रस्ट करते हैं तो नेचुरली हमारा उनके साथ बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता है और यही हमारी सबसे बड़ी सक्सेस है। जब तक बच्चे इमेच्योर होते हैं तब तक नेगेटिव पॉजिटिव समझाना हमारी ड्यूटी है, लेकिन उनकी लाइफ को ओवर पावर करना is not right. Next question is, क्या मैं अपने पेरेंट्स हाउस को मिस करती हूँ? सो यस, बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। कौन है जिसे अपना मायका पसंद नहीं है? और मेरी वो वीडियोस जिनमें मैं अपने पेरेंट्स के घर हूँ, आपने देखा होगा कि वहाँ पे मैं कितना एंजॉय करती हूँ। I have really a very strong bond with my parents, brothers and sister. और जब हम सब साथ में होते हैं तो किसी अलग ही दुनिया में होते हैं। वही सारी मेमोरीज मुझे चार्ज रखती हैं तब तक के लिए जब तक मैं वहाँ जाके वापस से नई मेमोरीज नहीं बना लेती। And next question is, what do I like in my husband's nature? तो उनकी सबसे अच्छी बात जो मुझे लगती है कि वो अपनी मॉम की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। कितनी बार मम्मा आज भी उन्हें डांट देते हैं, लेकिन मैंने उन्हें कभी भी उनके साथ रूडली बात करते हुए नहीं देखा। और ये चीज़ मेरी नज़रों में उनकी रिस्पेक्ट और भी बढ़ा देती है, क्योंकि मेरी पर्सनल थिंकिंग है कि जो इंसान अपनी मदर की रिस्पेक्ट करता है वो कभी किसी लेडी को इंसल्ट नहीं कर सकता, और इस चीज़ के लिए मैं उन पर प्राउड करती हूँ। सेकेंड चीज़, उनका पेशेंस लेवल इज ऑसम। आप कोशिश भी करेंगे तो भी उनको गुस्सा नहीं दिला सकते। सो, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is what I do in my me time. तो थ्री टू फोर आवर्स का डेली मेरा मी टाइम होता ही है, जिसमें कभी मैं कोई बुक रीड कर लेती हूँ, कभी मेरा कोई मूवी देखने का मन करता है तो मूवी देख लेती हूँ। यूट्यूब वीडियोस की प्रिपरेशन भी मैं इसी टाइम पे करती हूँ, लाइक टाइटल क्या होगा, कैसे प्रेजेंटेशन होगी, स्क्रिप्ट वगैरह सब कुछ मैं उसी टाइम में लिखती हूँ। कभी मेरा नैप लेने का मन करे तो नैप भी ले लेती हूँ, लेकिन बहुत रेयरली। आजकल मैंने नैप लेना बहुत कम कर दिया है। सो, बस यही चीज़ें हैं जो अपने तीन से चार घंटे के मी टाइम में मैं करना पसंद करती हूँ। और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि कौन सी एज में मैंने वर्कआउट करना शुरू किया था। तो बात करूँ एक्सरसाइज की, एक्सरसाइज वगैरह तो मैं टीन एज से ही करती थी और इतना भूत सवार रहता था स्लिम रहने का, और पता था नहीं कि कैसे क्या करते हैं, तो डाइट बहुत कम लेती थी और इसी वजह से बहुत बार बीमार होके हॉस्पिटलाइज भी होती थी। आफ्टर marriage भी हम वॉक वगैरह, रनिंग वगैरह करने के लिए पार्क जाया करते थे और टाइम के साथ साथ मेरा इंटरेस्ट इसमें और भी बढ़ता गया और ज़्यादा नॉलेज लेने के लिए मैंने यूट्यूब पे प्रोफेशनल्स के वीडियोज़ देखना शुरू किया। मिस्टर गुरु मान का फिटनेस चैनल है, मैं उनको फॉलो करती हूँ, my Bollywood body and जोना सो। तो इन सब चैनल्स को फॉलो करते हुए मैंने वर्कआउट करना सीखा और अब पिछले फाइव टू सिक्स ईयर से मैं प्रॉपर कार्डियो और वेट्स के साथ एक्सरसाइज करती हूँ और होप करती हूँ कि मेरा और वर्कआउट का जो रिलेशन है ये कभी ना टूटे। इसके अलावा तीन questions ऐसे हैं जो मोस्टली मुझसे पूछे जाते हैं, जैसे कि how to overcome laziness, how to wake up early in the morning, how to deal with negative people. और इन तीनों टॉपिक्स के रिगार्डिंग मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुकी हूँ, अगर आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो उन वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेक कर सकते हैं। मेरे ख्याल से मैंने काफ़ी हद तक काफ़ी सवालों के जवाब दे दिए हैं। आई होप कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.